नमस्कर दोस्तो वेब फर एडिट चैनल में आपका हर्दिक स्वागते दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपको सीखाने वाला हूँ रैंड्रोप्स इफेक्ट वाला वीडियो कैसे बनाते तो दोस्तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो यह सा रैंड्रोप्स इफेक्ट व और अच्छे से देखना ताकि आपको पता चले कि ऐसा वीडियो कैसे बनाते हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है इस्टाग्राम को ओपन करना है इस्टाग्राम को ओपन करने के बाद दोस्तों को क्या करना है ये प्लस का आईकोन पर क्लिक करना है ये फिल्टर में चला जाना है लाष्ट में इस पर क्लिक करना है ये फिल्टर पर क्लिक करना है फिल्टर पर क्लिक करने के बाद दुस्ताप को क्या करना है ये सर्च बार में लिखना है रैन ड्रोप्स रैन ड्रोप्स इतना लिखो गए तो दोस्तो आपको पहले नंबर पर एक इफ्रेक्ट दिखने को मिलेगा ये वाला उस पर आपको क्लिक करना है उस पर क्लिक करके दोस्तो आपको क्या करना है ये इफ्रेक्ट को सेव कर लेना है तो उस पर क्लिक करके उसको सेव कर लेना है ओके दोस्तो इतना करने के बाद दोस्तो फिर से आपको बेक चला जाना है और फिर से आपको एक दूसरा effect save करना है उसका नाम है flicker flicker fishing ये आपको इतना लेखोगे तो दोस्तो आपको पहले नंबर पे एक effect दिखने को मिलेगा उसका नाम भे flicker flicker placing flicker placing वीड उस पर आपको click करना है ऐसे ओके दोस्तो click करके आपको क्या करना है उसको save कर लेना है यहाँ click करके ओके दोस्तो इतना करने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है फिर वापस तला जाना है और फिर आपको प्लस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दुस्त आपको क्या करना है ये स्टोरी वाला आप्शन पर क्लिक करना है नमस्कार दुस्तो स्टोरी वाला आप्शन पर क्लिक करने के बाद दुस्त आपको क्या करना है एक फोटो ले लेना है अपनी गेलेरी में से तो दोस्तो ये वाला फोटो में ले लेता हूँ ओके दोस्तो फोटो लेने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है फोटो लेने के बाद दोस्तो आपको क्या करना है उपर आपको एक इफेक्ट का अप्शन दीखने को मिलेगा ये वाला उस पर आपको क्लिक करना है और जो अभी आपने rain drops वाला effect को आपको save करना है effect ले लेना है उस पर आपको ये वाला ओके दोस्तों और इतना करने के बाद दोस्तों आपको ये done पर क्लिक कर देना है ओके दोस्तों दन पर कलिक करने के बाद दुस्त आपको क्या करना है इसको सेव कर लेना है यहां कलिक करके और सेव पर क्लिक करके सेव कर लेना है वीडियो से होने के बाद दुस्त आपको क्या करना है ब्यक चला जाना है और फिर से आपको क्या करना है वीडियो ले लेना है जो अभी आपने ये वाला वीडियो ले लेना है वीडियो ले लेना है वीडियो लेने के बाद दुस्त आपको क्या करना है वीडियो लेने के बाद दोस्तों आपको फिल्टर में जाना है ये वाला और नीचे अभी जो आपने ये फ्लीकर फिसिंग वाला उस पर आपको क्लीक करना है उस पर आपको क्लीक करके डन कर देना है ओके दोस्तों डन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है स्टीकर वाला अप्शन पर चला जाना है ओके दोस्तों श्टीकर में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है इस पर क्लिक करना है और अपनी गैलेरी में से जो पहले वीडियो में फोटो लिया था वो ही फोटो ले लेना है ये वाला फोटो लेने के बाद दुस्तो आपको क्या करना है पोटो लेने के बाद दुस्तो ऐसे दो बार टिप करोगे तो ऐसे साइज हो जाएगी राउंड में और स्टार में और ओके दुस्तो तो मैं राउंड में रखता हूं अब के दुस्तो इतना करने के बाद दुस्तो आपको क्या करना है यह डन पर क्लीक कर देना है कि दूस्तो और यह विडियो को सेव कर लेना है ओके दूस्तो है कि ऐसे सेव कर लेना है दोस्तों वीडियो को सेव करने के बाद इस्टाग्राम में जो कोई भी आपको गाना अच्छा लगे उस गाने पर उस वीडियो को अपलोड कर देना है जो छोटा-छोटा क्लिप करके अपलोड कर देना है ओके दोस्तों तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएगा जो दोस्तों आपको इस वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आता तो कमेंट में लिख कर आप बता सकते हो मैं आपको रिप्लाइ जरूर दोंगा तो दोस करो दोस्तो और ऐसा में बहुत एडिटिंग के बारे में और रिल्स के बारे में बहुत वीडियो बनाता हूं तो दोस्तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको नए नए वीडियो की नोटिपी किसन मिलती रहेगी तो दोस्तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो म तक तक के लिए बाय जै माताजी जै हिन जै भारत